रमेश एक गरीब चाय वाला था। वह सुबह शाम सड़क किनारे चाय बेचता था। उसकी पत्नी लता घर का काम करती थी और उसकी बेटी अंजलि स्कूल में पढ़ती थी। रमेश बहुत मेहनती था। वह सुबह जल्दी उठकर चाय बनाता था और फिर सड़क किनारे अपनी दुकान लगा देता था। वह दिन भर चाय बेचता था और शाम को घर लौटता था। रमेश की चाय बहुत अच्छी थी, इसलिए उसकी दुकान पर हमेशा ग्राहकों की भीड़ रहती थी। रमेश सभी ग्राहकों से प्यार से बात करता था। एक दिन रमेश की दुकान पर एक अमीर आदमी आया। उसने रमेश से चाय मांगी।
भाई साहब, मुझे एक चाय दे दो। जी, ज़रूर।
रमेश अमीर आदमी को चाय देता है। अमीर आदमी चाय पीकर बोलता है।
बहुत अच्छी चाय है। तुम इतनी अच्छी चाय कैसे बनाते हो? जी, मैं चाय में प्यार और मेहनत डालता हूँ।
अमीर आदमी रमेश से प्रभावित होकर बोलता है।
तुम बहुत मेहनती हो रमेश। मैं तुम्हें एक नौकरी देना चाहता हूँ।
उसने रमेश को एक नौकरी दी। रमेश अब अमीर आदमी के घर में काम करने लगा। उसे अच्छी तनख्वाह मिलने लगी। उसने अपनी बेटी अंजलि को एक अच्छे स्कूल में भर्ती करा दिया। रमेश बहुत खुश था। उसने अपनी मेहनत और लगन से गरीबी से मुक्ति पा ली थी। रमेश ने अमीर आदमी के घर में कई साल काम किया। उसने अपनी मेहनत और लगन से अमीर आदमी का विश्वास जीत लिया। अमीर आदमी रमेश को अपना बेटा मानने लगा। एक दिन अमीर आदमी की मृत्यु हो गई। अमीर आदमी के पास कोई बेटा या बेटी नहीं थी, इसलिए उसने अपनी सारी संपत्ति रमेश को दे दी। रमेश अब बहुत अमीर हो गया था। उसने अपनी पत्नी और बेटी के लिए एक बड़ा घर खरीदा। उसने अपनी बेटी को एक अच्छे कॉलेज में पढ़ने के लिए भेजा। रमेश ने अपनी संपत्ति का इस्तेमाल गरीबों की मदद करने के लिए भी किया। उसने गरीब बच्चों के लिए एक स्कूल खोला। उसने गरीबों के लिए एक अस्पताल भी खोला। रमेश एक बहुत ही दयालु और उदार व्यक्ति था। वह हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहता था। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि मेहनत और लगन से कोई भी सफलता प्राप्त कर सकता है। रमेश एक गरीब चाय वाला था, लेकिन वह बहुत मेहनती और लगनशील था। उसने अपनी मेहनत से सफलता हासिल की है।